बॉलीवुड एक्ट्रेस Aishwarya Rai Bachchan के नकली passport के साथ नोएडा पुलिस ने तीन विदेशी साइबर अपराधियों को अरेस्ट किया है। इनके कब्जे से पुलिस ने तीन हज़ार अमेरिकी डॉलर, तेरह लाख के नकली अमेरिकी डॉलर और दस हज़ार पाँच सौ पाउंड बरामद किए हैं। इसके साथ ही आरोपी के पास एक्ट्रेस Aishwarya Rai Bachchan का नकली passport, छह मोबाइल, ग्यारह SIM, laptop, printer, pen drive और तीन कार बरामद की हैं। पुलिस के माने तो ये शातिर अपराधी अपने साथियों के साथ मिलकर साइबर अपराध करते थे। ये लोगों के फेसबुक फ्रेंड बनकर, कस्टम अधिकारी बनकर ठगी के साथ साइबर अपराध को अंजाम देते थे। लेकिन इन तीनों से पूछताछ के दौरान पुलिस के हाथ जो लगा वो वाकई हैरान करने वाला था। इन तीनों अपराधियों के पास बॉलीवुड की मशहूर एक्ट्रेस Aishwarya Rai Bachchan का जाली passport भी मिला है। अब पुलिस इन तीनों से पूछताछ कर रही है कि आखिर ये नाइजीरियन गिरोह जो है वो Aishwarya Rai Bachchan के जाली passport के साथ क्या करने वाला था। पुलिस ने इन तीनों को Greater Noida के रामपुर मार्केट के पास से अरेस्ट किया है। इनसे पूछताछ के दौरान तीनों ने उगला कि क्या क्या सामान है इनके पास और आखिर ये किन घटनाओं को अंजाम देते हैं। पुलिस ने अपनी पूछताछ में बताया कि आरोपी बड़े बड़े सेलिब्रिटीज का फर्जी passport बनाने का काम करते थे। ये शातिर अपराधी देश के अलग अलग हिस्सों में साइबर अपराध को अंजाम देते थे। पुलिस ने बताया ये अपराधी कई तरीके की वारदातों जैसे कि मैट्रिमोनियल साइट, डेटिंग ऐप के जरिए लोगों को जाल में फंसाते थे। इसके अलावा लॉटरी फ्रॉड, फेसबुक फ्रेंड बनकर फ्रॉड, विदेश से पार्सल भेजने के नाम पर कस्टम अधिकारी बनकर ठगी और साइबर अपराध को शातिराना तरीकों से अंजाम देते थे। नामचीन विदेशी फार्मा के अधिकारी बनकर लोगों को जड़ी बूटी सस्ते दामों में खरीदकर महंगे दामों में बेचने का लालच देकर ये ठगी किया करते थे। इसकी जानकारी जुटाई जा रही है कि आखिर ये पूरा गिरोह किन किन लोगों से जुड़ा है और इनके साथ में और कौन से लोग शामिल हैं। नोएडा की थाना बीटा टू पुलिस और साइबर सेल ने दवा कंपनी के नाम पर ठगी करने वाले नाइजीरिया गिरोह के तीन लोगों को अरेस्ट किया है। इन पर आरोप है कि इन्होंने एक कर्नल से करीब एक करोड़ अस्सी लाख रुपए ठगे हैं। पुलिस ने इस गिरोह के पास से बॉलीवुड एक्ट्रेस Aishwarya Rai Bachchan का जाली passport बरामद करने के बाद और भी पूछताछ करनी शुरू कर दी है। पुलिस इन तीनों से ये पूछताछ के जरिए पता लगाने की कोशिश कर रही है कि वो आखिर Aishwarya Rai के नकली passport का इस्तेमाल किस काम के लिए करना चाह रहे थे। हालांकि अपनी पूछताछ में अभी तक इन्होंने passport को लेकर कुछ भी जानकारी पुलिस को नहीं दी है, लेकिन बताया जा रहा है कि Aishwarya Rai के अलावा बड़े बड़े सेलिब्रिटीज का जाली passport बनाने का ये लोग काम किया करते हैं। फिलहाल तो नाइजीरियन गिरोह के ये तीनों लोग पुलिस की कस्टडी में हैं और लगातार इनसे पूछताछ की जा रही है। अगर आपने अभी तक FilmiBeat को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए। अगर आप हमारा ये वीडियो फेसबुक पेज पर देख रहे हैं तो उसे भी लाइक कीजिए। बॉलीवुड टीवी से जुड़ी तमाम खबरों के लिए आप देखते रहिए FilmiBeat.